Good morning friends. Drainage system of India में पेनिसुलर रिवर सिस्टम देखेंगे। East flow west flow river कौन सी हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो ईस्ट में जो रिवर फ्लो करती है हमारे पेनिसुलर रिवर सिस्टम में, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी और महानंदी रिवर। और वेस्ट में कौन सी रिवर फ्लो करती है? नर्मदा, जो इंपॉर्टेंट जो मेन रिवर सिस्टम है हमारा, Narmada, Tapti river. The peninsular drainage system is older than Himalayan rivers. जो हिमालयन रिवर की जो हमने दो ड्रेनेज सिस्टम जो दो पार्ट में हमने वीडियो में बात की, उनसे ये ओल्डर है। अब एक एक रिवर करके हम पढ़ेंगे, उसकी ट्रिब्यूटरी देखेंगे, कौन से स्टेट से पास होती है, कहाँ से उसका ओरिजिन होता है। मैप में भी देखेंगे अच्छे से और वैसे भी। तो हम एक बार वैसे मैप में देख लेते हैं जो ईस्ट फ्लो और वेस्ट फ्लो रिवर कौन सी हैं। मैप में अगर हम देखें west flow और ईस्ट फ्लो रिवर, तो वेस्ट में कौन सी हैं जो main river? Narmada, Tapi river, ठीक है। जो वेस्ट में फ्लो करती हैं कहाँ पे गिरती हैं? गल्फ ऑफ खंबात में, अरबियन सी में। उसके बाद हमारी आती है east flow river. East flow में चार रिवर मेन है, कौन कौन सी? मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, आपको अच्छे से दिखेगा। हम्म, अभी ठीक है। तो सबसे पहली जो रिवर है वो है महानंदी रिवर। और भी हैं ईस्ट वेस्ट ईस्ट में फ्लो रिवर, लेकिन जो मेन रिवर हम सबसे पहले जिन पे बात करेंगे वो ये चार ही हैं। महानंदी रिवर या महानदी रिवर, गोदावरी रिवर आपको दिख रही होगी, ये गोदावरी रिवर, ठीक है, कृष्णा रिवर, उसके बाद है नीचे कावेरी रिवर। ये चार रिवर पे हम एक एक करके बात करेंगे, इनका ओरिजिन, ये कहाँ कौन कौन से स्टेट डिस्ट्रिक्ट सॉरी स्टेट से क्रॉस करती हैं और कहाँ पे ये गिरती हैं। गिरती तो ये चारों बे ऑफ बंगाल में है। सबसे पहले रिवर है महानंदी रिवर। ओरिजिन कहाँ से होता है इस रिवर का? Satpura range of central India, ठीक है। और सीवा जो गांव है इन रायपुर डिस्ट्रिक्ट छत्तीसगढ़ में, इसका मेन सोर्स ऑफ ओरिजिन है। और रन करती है ये छत्तीसगढ़ से मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से उड़ीसा, और डिस्चार्ज वाटर कहाँ पे करती है? बे ऑफ बंगाल में जाके इसका पानी गिर जाता है। लेंथ टोटल है 851 किलोमीटर। लार्जेस्ट जो डैम है इसके ऊपर वो हीराकुंड डैम पूछा जाता है कहाँ पे, कौन सी रिवर पे है, तो महानंदी रिवर पे है। कहाँ पे है ये? ये उड़ीसा में है, हम बात करेंगे। महानंदी रिवर है, आ, आपको मैप में आराम से दिख रही है, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। देखो जो महानदी रिवर है वो ओरिजिन करती है छत्तीसगढ़ से, ठीक है, लेकिन सतपुरा रेंज से मध्य प्रदेश से भी एक पोर्शन इसका आता है यहाँ से, ठीक है। अब मैंने थ्योरी पार्ट में जो बात बोली कि जो छत्तीसगढ़ सीवा गांव से इसका ओरिजिन होता है, लेकिन पास थ्रू करती है ये मध्य प्रदेश को भी कवर करती है। अब ऐसा नहीं आप कहोगे यार ओरिजिन इस स्टेट से ही हो रहा है तो फिर ये मध्य प्रदेश में ऐसे ऊपर से थोड़ी जाएगी, नहीं, वो पानी जो रिवर है इसका वो सतपुरा रेंज से आ रहा है, जो सतपुरा रेंज हिल्स हैं, माउंटेन्स है, उसका यहाँ से इस उस इस एरिया से जो मैं आपको मार्क पेंसिल से मार्क कर रहा हूँ यहाँ से। और सत छत्तीस मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से इसका मेन सोर्स ऑफ ओरिजिन है। यहाँ से होते हुए ये करती है क्रॉस उड़ीसा को, और उड़ीसा को क्रॉस करने के बाद ये जाके गिरती है बे ऑफ बंगाल में। ये हीराकुंड डैम है। ये we talk about the Godavari river.
next Orissa में।
Origin कहाँ से होता है? Trimbakeshwar, Trimbakeshwar near Nashik in Maharashtra में, ठीक है। गोदावरी रिवर जो सेकंड लार्जेस्ट कोर्स रिवर है इंडिया की, और इसमें कौन सा, with brownish water, also known as Dakshin Ganga, इसको दक्षिण गंगा भी बोला जाता है। डिस्चार्ज वाटर कहाँ पे करती है? बे ऑफ बंगाल में। टोटल लेंथ इस रिवर की कितनी है? 1465 किलोमीटर, और पास करती है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। ट्रिब्यूटरी है इसकी कौन कौन सी? पेंगंगा और उसके बाद इंद्रावती एंड परहितिया और मंजारा, जो चार रिवर हैं ये इसके ट्रिब्यूटरी हैं। सीजनल रिवर है, okay, dry during the summer and फैल जाती है वाइडन विडन ड्यूरिंग द मानसून. और river forms a fertile delta at Rajahmundry इस एरिया में, ठीक है। एशिया का जो largest rail cum road bridge है वो कौन सी रिवर पे है? वो गोदावरी रिवर पे है। और कौन कौन से कहाँ से लिंक करता है ये? जो ये Point है कोवूर और राजामुद्रे, जो ये दोनों पॉइंट है इनको ये लिंक करता है। अब मैप में देखते हैं गोदावरी रिवर आपके सामने, ये गोदावरी रिवर का ओरिजिन है यहाँ से नासिक से, नासिक से होते हुए ये चलती है।
इस
और इसमें कुछ जो ट्रिब्यूटरी है ना उनका पानी भी आता है। कुछ एक जो रिवर है उसका मध्य प्रदेश का भी एक ट्रिब्यूटरी है इसकी, जिसका पानी आके मध्य प्रदेश से होते हुए और इसमें मिलता है। अब गोदावरी रिवर ये, ये देखो आपके सामने, ये जो आप देख रहे हो ना, इसका पानी, ये जो रिवर सिस्टम आ रहा है इसका पानी यहाँ पे आके इस पॉइंट पे मिलता है। और ये कौन कौन से स्टेट को पास करती है मैंने थ्योरी पार्ट में बताई, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के कुछ एरिया को कवर करती है, कुछ ट्रिब्यूटरी इसकी यहाँ पे भी आके मिलती हैं। और उसके बाद ये बे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाती है। उड़ीसा का भी एक ट्रिब्यूटरी है जो इसमें आके, ये देखो यहाँ पे, ये जो पानी है ना यहाँ का, ये यहाँ पे आके मिल रहा है इसमें। तो ये बात बोलेगी छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश की भी एक ट्रिब्यूटरी है, आंध्र नहीं सॉरी आंध्र प्रदेश से भी ये क्रॉस कर रही है, आपके सामने दिख ही रहा है आपको। आ, उसके बाद गोदावरी रिवर की हम ट्रिब्यूटरी देखें तो पेनगंगा, इंद्रावती, वर्धा का पानी भी कुछ इसमें आके मिलता है।
अगर
और ये जो कौन सी रिवर है, Vighana river, I don't know the name actually, तो इसका पानी भी इसमें आके गिरता है और ये बे ऑफ बंगाल में जाके पानी डिस्चार्ज हो जाता है। Now we talk about Krishna river. तो कृष्णा रिवर है second largest east flowing peninsular river. उसके बाद ओरिजिन है इसका महाबलेश्वर इन सह्याद्री महाराष्ट्र से ही इसका ओरिजिन होता है। ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी हैं आपके सामने? खोना और तुंगभद्रा एंड दुधगंगा, धिंडी, भीमा, वरना, यरला, मूसी। ये जो ट्रिब्यूटरी हैं इसकी, ये सीज़न पे भी फ्लो करती हैं, ऐसा नहीं है कि कंटिन्यू फ्लो करती हैं, डिपेंड ऑन मानसून सीजन और समर सीजन। उसके बाद तुंगभद्रा की क्या है? Tungabhadra, that's origin in the Western Ghat, okay. और कैचमेंट एरिया कृष्णा का कितना है? देखो twenty seven percent lie in Maharashtra, forty four percent Karnataka, twenty nine percent in Andhra Pradesh. It flow through Sangli and drains the sea in the Bay of Bengal. वही पानी का जो डिस्चार्ज होता है वो बे ऑफ बंगाल में जाके इसका गिरता है। मैप में देखते हैं इसको। अगर हम कृष्णा रिवर की बात करें तो अगर मैप में देखें तो कृष्णा रिवर ये यहाँ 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 जाके, और आपको लगेगा कि इस पॉइंट पे इसका ओरिजिन होता है, नहीं ऐसा नहीं है। आप ध्यान से देखोगे तो कृष्णा रिवर में और भी इसके ट्रिब्यूटरी आगे मिलती हैं जिसको मेन कृष्णा रिवर का ओरिजिन बोला गया। अब इस पॉइंट से आप देखो, कहाँ पे ये पॉइंट, यहाँ से जो पानी आ रहा है कौन कौन सी रिवर का, ये होगी तुंगभद्रा रिवर, इसका पानी यहाँ से आ रहा है सारा, ठीक है। ये भद्रा जो है इस पॉइंट से ये जो रिवर सिस्टम है। उसके बाद ये जो पानी है ये कौन सी ट्रिब्यूटरी है, यहाँ पे ट्रिब्यूटरी के नाम तो बहुत हैं लेकिन इनका भी नाम अलग अलग है, लेकिन यहाँ पे नहीं शो किया गया मैप में, मैंने आपको थ्योरी पार्ट में बताया। उसके बाद भीमा जो रिवर है उसका भी पानी ये देखो यहाँ से आता हुआ सारा ये पानी कृष्णा रिवर में ही मर्ज हो रहा है। मैं और जूम कर देता हूँ थोड़ा, अब आपको अच्छे से दिख रहा होगा, ठीक है। कृष्णा रिवर कौन कौन से स्टेट को क्रॉस करती है? देखो महाराष्ट्र से तो इसका ओरिजिन है ही, जो भीमा रिवर के थ्रू जो पानी आ रहा है वो कृष्णा रिवर में ही जा रहा है, लेकिन उसके बाद ये क्रॉस करती है तेलंगाना को भी, कर्नाटका को भी कुछ पानी, और कुछ जो पानी आपका रिवर सिस्टम जो फ्लो कर रहा है वो आंध्र प्रदेश को भी क्रॉस कर रहा है, और मेन कृष्णा रिवर आंध्र प्रदेश को क्रॉस करके बे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाती है। Then we talk about Kaveri river. Origin है इसका ब्रह्मगिरी हिल से 1341 metre, located in Kodagu district Karnataka में। उसके बाद लेंथ है इसकी 770 kilometre, 3% lie in Kerala, 41% Karnataka, 56% Tamil Nadu. Tributary कौन सी है? काबिनी। ये रिवर ट्रिब्यूटरी ना इन मैप में नहीं मिलेंगी आपको, मतलब और जूम करना पड़ेगा तब दिखेंगी। उसके बाद है भवानी, अमरावती, अमरावती आपको दिख जाएगी।
सिमिस्का और अर्कावथे और उसके बाद है हिमावती एंड कपिला और लोकापान पवानी, त्रिथा और नयोल। ये नाम काफ़ी टिपिकल हैं बोलने में, बट ये एग्जाम में बहुत रेयर पूछे जाते हैं, बहुत रेयर है। अमरावती जो मेन ट्रिब्यूटरी उसका पूछ लिया। आल्सो नोन एज दक्षिण गंगा भी बोला जाता है। कौन सी रिवर को? कावेरी को। ओरिजिन कहाँ से है? Talakaveri located in Western Ghat में ही, और वेस्टर्न घाट से ही अगर ये पूछा जा सकता है एमसीक्यू में, कावेरी रिवर का ओरिजिन कौन से घाट से होता है, तो वेस्टर्न घाट से। डिस्चार्ज बे ऑफ बंगाल में जा गिरती है। कावेरी बेसिन तमिलनाडु में, कर्नाटका में, केरला में और यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी में भी इसका जो बेसन है वो है। उसके बाद मैप में देखें इसको, पुदुचेरी जो यूनियन टेरिटरी है वो तो यहाँ पे है ही, क्योंकि का, जब कावेरी रिवर क्रॉस करेगी तो इसको भी क्रॉस करेगी। उसके बाद बे ऑफ बंगाल में तो गिरी रही है। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट थे जो क्रॉस कर रही है कावेरी रिवर का ओरिजिन का, वो कर्नाटका से है, ठीक है। ये कावेरी रिवर जाते हुए और ऐसे करके ये काफ़ी इसके ट्रिब्यूटरी हैं। कर्नाटका एंड केरला का भी कुछ पोर्शन, तमिलनाडु। तो ये जो डिस्ट्रिक्ट स्टेट हैं केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, इनका जो पानी लेते हुए कावेरी बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। नर्मदा रिवर, ये है west flowing river. Total length है one three one two kilometre, located in central India. उसके बाद इसमें बात की गई, it rise in to the summit of Amarkantak hills in Madhya Pradesh. Madhya Pradesh से इसका ये ओरिजिन है। It is one of the major river of peninsular India. Only the Narmada, the Tapti and the Mahi river run from east to west. तीन रिवर हैं ये जो इम्पोर्टेंट हैं, जो ईस्ट से वेस्ट को फ्लो करती हैं। Flow through Madhya Pradesh, Gujarat, Maharashtra. It drain into the Arabian Sea in the Bharuch district of Gujarat, flowing through a rift valley located between Satpura range और Vindhyan range. Narmada form Dhuandhar waterfall, जो इम्पोर्टेंट है सबसे। धुआंधार वाटरफॉल किसके द्वारा बनाया जाता है, कौन सी रिवर के द्वारा? तो नर्मदा रिवर के द्वारा। और इसमें मार्बल रॉक जबलपुर के पास। अब मैप में इसको अच्छे से हम नर्मदा रिवर को अगर हम देखें तो यहाँ से जबलपुर से इसका ओरिजिन होता है, और उसके बाद जो विंध्यान रेंज है ऊपर और नीचे सतपुड़ा रेंज है, क्रॉस करते हुए ये मध्य प्रदेश हो गया, उसके बाद गुजरात और महाराष्ट्र का कुछ पानी लेते हुए ये gulf of Khambhat Arabian Sea में जाके गिर जाती है। Now we talk about Tapi river. Origin कहाँ से है? Eastern Satpura range of southern MP Madhya Pradesh, और from Multai in the Betul district of Madhya Pradesh. मतलब एक विलेज का नाम डाल दिया इन्होंने, मतलब मैंने ही <laughs> flow into Arabian Sea. Tapi के जो पानी का है वो कितने कितने डिस्ट्रिक्ट से कितना डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, जो बेसन है, सॉरी पानी कह रहा हूँ। तो 79 परसेंट ये महाराष्ट्र में, 15 परसेंट मध्य प्रदेश में, 6 परसेंट गुजरात में। ट्रिब्यूटरी कौन सी है? Waghur river, Annar river, Girna river, Purna river, Panzara river और बोरी रिवर। ठीक है, मैप में देखें इसको, तापी रिवर को आपके सामने है तापी रिवर, मध्य प्रदेश से यहाँ से ओरिजिन होता है। और ये जो अमरावती एक रिवर है, इसका भी कुछ पानी यहाँ पे ट्रिब्यूटरी है, कौन सी है, और ये यहाँ पे इसकी छोटी छोटी ट्रिब्यूटरी बहुत हैं, जैसे ज, आ, ये यहाँ से पानी इसमें यहाँ पे मर्ज हो रहा है, आ, और ये गिरते हुए अरेबियन सी में चली जाती है। तो मैप में आपको एक आइडिया हो गया, बस ये है मेरा दिखाने का मतलब, बाकी थ्योरी पार्ट में तो नॉर्मली समझ में आ ही जाता है। लूनी रिवर ओरिजिन कहाँ से है? Pushkar valley of the Aravalli range, Rajasthan, in two branches, the Saraswati and Sabarmati, which join each other Govindgarh. From here the river is known as Luni. Luni finally debouch into Arabian Sea nearby Rann of Kutch. अब हम इसको देखेंगे मैप में। लूनी रिवर को मैप में देखते हैं तो देखो राजस्थान का एरिया है सारा, अरावली रेंज है यहाँ पे जो हरियाणा से होते हुए दिल्ली से होते हुए आती है। तो यहाँ से इसका ओरिजिन होता है पुष्कर वैली अरावली रेंज ही राजस्थान में। और सरस्वती जो लुप्त हो गई है एसेंट रिवर, ये बहती है कहीं जगह कहते हैं नीचे अंडरग्राउंड। और साबरमती, ये दोनों जो गोविंदगढ़ है वहाँ पे ज्वाइन करती हैं, यहाँ से ज्वाइन करके लूनी रिवर कंटिन्यू बहती है। कहाँ पे? Rann of Kutch Arabian Sea में। ठीक है। Some small river flowing toward the west are, देखो जो छोटी छोटी ट्रिब्यूटरी कह लो या रिवर कह लो जो बढ़ बहती हैं वेस्ट की तरफ में, तो सेरत रंजी, भाद्रा, धांधर, साबरमती, माही और वितराना, काली नदी और देती, सर आ, ये क्या है, शेरावती, मंदोवी, जूरी एंड प्रियार और भरथा पुरजा, what ever the name, आप देख लो यार आपके सामने ही है। और ईस्ट फ्लो में कुछ हैं तो कौन कौन सी हैं? सुबर्णरेखा और बितरानी, ब्राह्मणी, पेनीर और पालर रिवर, ये कुछ हैं, आपको बस एक बार याद रखना है कि हाँ ये हैं, दैट्स ऑल। अभी दस एम सी क्यू हैं, कंटिन्यू कर ही लेते हैं geography के। एवरेज जो डेंसिटी है अर्थ की वो कितनी है? Five point five one three Gram per centimetre cube. Okay, the outer core is solid state, बिल्कुल, और inner core is molten state, बिल्कुल सही है। एग्जाम में यही पूछे जाते हैं भाई। Oxygen is present in the largest amount in term of percent by mass in the earth crust. Quartz composed of two element, oxygen and silicon, very important, इन दोनों से बन के बना है। Aluminium is the most abundant metal in the earth crust. उनमें कुछ और ऐड कर देते हैं एमसीक्यू, कौन कौन से हैं। हाँ, दाचिगम नेशनल पार्क श्रीनगर जम्मू कश्मीर में है और इसका जो मेन जो एनिमल है वो कस्तूरी स्टैग। और दांडली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कर्नाटका में है। Vembanad hydro power plant dam Shillong Meghalaya में है। और India adopt the international tsunami warning system कब? 2006 में अडॉप्ट कर लिया था हमने, टेक कर लिया था। Kolkata port is an example of riverine port. The flash flood is related with the cyclone storm. Rajasthan top in the production of mustard seed in this year. Alluvial soil is the best suited soil for the cultivation of rice, चावल के लिए खरीफ क्रॉप होती है चावल। Thank you for watching this video.